बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करती हूँ आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। आज हम बना रहे हैं chukandar Gosht। गाइस, इसके लिए हमें चाहिए गोश्त आधा किलो, चुकंदर एक पाव। मैंने इसको बारीक से बिल्कुल कद्दूकश कर लिया है ताकि जल्दी बन जाए। नमक वन टीस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर टू टीस्पून, धनिया थोड़ा सा, हरी मिर्च चार अदद, लहसुन अदरक का पेस्ट वन वन टीस्पून, ये प्याज है दो अदद, मैंने इसको बारीक चॉप कर लिया है। गाइस, इसमें टमाटर ज़्यादा डलते हैं तो मैंने ये पाँच अदद टमाटर लिए हैं, इनको रफली चॉप कर लिया है। तो चलिए गाइस, अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक कुकर लिया है और इसके अंदर जो है सबसे पहले मैंने गोश्त ऐड कर दिया है और जितना भी सामान है गाइस ये सारा का सारा मैं इसी में ऐड कर दूंगी। ये बहुत जल्दी बनता है, बहुत अच्छा भी बनता है। और ये देखें आप लोग, मैंने जो है इसमें चुकंदर ऐड कर दिए हैं और कलर देखें गाइस कितना ज़बरदस्त है चुकंदर का। टमाटर भी ऐड कर दिए हैं और साथ में मसाले सारे के सारे। और अब जो है मैं इसमें प्याज ऐड कर दूंगी, यानी कि जितना भी हमने सामान निकाला हुआ था गाइस सारा हम इसी में ऐड कर देंगे कुकर में। और अब मैंने जो है इसमें डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दिया है और पानी मैंने उसी बाउल में ले लिया था जिसमें मैंने चुकंदर काटे थे, ताकि जो है चुकंदर का जो पानी था गाइस वो ज़ाया ना हो। और अब मैंने इसको चूल्हे पे रख दिया है तकरीबन 20 मिनट के लिए, जब तक सीटी नहीं बोलती गाइस। मिलते हैं 20 मिनट के बाद। ये देखिए गाइस 20 मिनट हो गए थे और जो है हमारे जो चुकंदर भी गल चुके हैं, गोश्त भी गल गया है। गाइस इस टाइम पर मैंने फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा दिया था ताकि पानी जो है जल्दी खुश्क हो जाए। अब मैंने इसमें आधा कप जो है ऑयल डाल दिया है। आ, ऑयल के साथ हम इसको अच्छे से भूनेंगे। पहले हमने इसमें ऑयल ऐड नहीं करा था और अब जो है मैं इसको अच्छे से भूनूंगी जब तक कि इसका बिल्कुल पानी खुश्क नहीं हो जाता। जब तक मैं इसको भून रही हूँ गाइस, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी वीडियो बर वक्त देखने को मिले। और गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी कैसी लगती है, ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाऊं और अच्छी से अच्छी रेसिपी लेके आऊं। गाइस ये देखिए मैंने अब इसमें हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं और आप लोग कलर देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। सालन को देखकर तो गाइस गुलाब के फूल याद आ रहे हैं और आप लोग देखें इसमें हरी मिर्चें कितनी अच्छी लग रही हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बनता है और आपको पता है चुकंदर कितने ताकतवर हैं और इनसे खून भी बनता है। आप लोग भी इस सालन को अपने घर में ज़रूर बनाइएगा गाइस। इसका कलर ही इतना अच्छा होता है कि अगर कोई नहीं भी खाने वाला होगा तो उसका भी दिल चाहने लगेगा इसको देखकर। और मैंने जो है इसके साथ सादे चावल बनाए थे और ये सादे चावलों के साथ भी बहुत ही ज़बरदस्त लगता है।
और पराठों के साथ भी अच्छा लगता है, रोटी के साथ भी अच्छा लगता है, आपकी मर्ज़ी है, आप किसी भी चीज़ के साथ इसको खा सकते हैं गाइस। और ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है। और ये देखिए मैंने इसको अच्छे से भून लिया है और अब जो है मैं इसमें हरा धनिया ऐड कर दूंगी। ये देखिए इसका कलर और इसका लुक देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा है। मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस हमारे सालन का फाइनल लुक माशाल्लाह से कितना अच्छा लग रहा है। और कलर देखिए और जायका तो बस पूछे ही नहीं कि कितना ज़बरदस्त था इसका। ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है और ये जो है खाने में उससे भी ज़्यादा अच्छा था। आप लोग जो है इसको ज़रूर बनाइएगा अपने घरों में। मुझे बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलती हूँ गाइस, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह फिर एक ज़बरदस्त सी रेसिपी लेके आऊँगी आपके लिए। अल्लाह हाफिज़।